हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं Cupola Furnace के बारे में। तो देखिए Cupola Furnace यूज क्यों करनी है, तो Cupola Furnace यूज करते हैं हम पिग आयरन को कास्ट आयरन में कन्वर्ट करने के लिए। तो हमारे पास पिग आयरन है, उसको कास्ट आयरन में बदलना है, प्लस स्क्रैप हमारे पास पड़ा है, तो आयरन को मेल्ट करने के लिए हम इसका यूज करेंगे। तो आगे देखते हैं। अब देखिए इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में समझते हैं। ये एक्चुअली क्या है, सिलेंड्रिकल शेप होती है, सिलेंड्रिकल शेप होती है और इसकी हाइट ज़्यादा होती है, डायमीटर कम होता है। तो ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स जो होता है, थ्री से फाइव टाइम्स जो इसकी हाइट होती है डायमीटर से ज़्यादा होती है। ये देखिए हमारे पास यहाँ पे सबसे पहले ये चीज़ जो आप देखेंगे, ये हमारे पास ब्रिक्स है। ब्रिक्स इसको हम कहेंगे इंग्लिश में रिफ्रैक्टरी लाइनिंग। रिफ्रैक्टरी लाइनिंग क्या होती है? रिफ्रैक्टरी हम कहते हैं जब हायर टेम्परेचर को जो चीज़ सहन कर सके, जो हायर टेम्परेचर, क्योंकि आग जलनी है ना इसके अंदर, आग जलनी है तो इसने क्या करना है, बहुत ज़्यादा गर्मी होगी तो उसके सहन करने के लिए हमने रिफ्रैक्टरी लाइनिंग लगा रखी है। तो ये सारी हमारे पास रिफ्रैक्टरी लाइनिंग है। तो लेकिन ये ईंटें जो है ना, इसके अराउंड हम अराउंड क्या करेंगे, माइल्ड स्टील की हम जो एक प्लेट है वो ऊपर कवर कर देंगे, उसके साथ हमने कवर किया होता है। ओके, और यहाँ पे ट्यूरर होता है। ट्यूरर क्या है, जहां से हम एयर प्रोवाइड करेंगे इसके अंदर। देखिए हम हमारे पास ये अंदर क्या है, हमने आ, मेल्ट करना है मेटल को। मेटल को जब मेल्ट करना है तो हमें आग जलानी पड़ेगी, लेकिन आग को ज़्यादा अच्छा जलाने के लिए हमें क्या चाहिए होता है, ऑक्सीजन। जब भी आप चूल्हा जलाओ ना यार, चूल्हा इवन जलाओगे तो उसमें भी हम एयर ब्लो करते हैं। क्यों करते हैं? ताकि ऑक्सीजन ज़्यादा आए, ऑक्सीजन ज़्यादा आएगी जल्दी जलेगा ना। तो हमने ये ट्यूरर यहाँ से, ये एक्चुअली क्या है, अंदर एक प्लेट है जिसके अंदर होल्स होते हैं और वो एयर अंदर प्रोवाइड कराती है पूरे में। ओके, इसके बाद यहाँ पे एक होल है, देखिए स्लैग स्पाउट। तो देखिए हमारे पास आयरन के अंदर इम्प्योरिटीज होती है, इम्प्योरिटीज होती है तो इम्प्योरिटीज को अलग करना है हमने। अब हमारे पास देखिए पिग आयरन है ना, तो पिग आयरन में कुछ इम्प्योरिटीज होगी, उस, उस इम्प्योरिटीज को हमने बाहर करने के लिए, अलग करने के लिए हम इसमें क्या डाल देते हैं, स्पेशल वो लाइम स्टोन डाल देते हैं। क्या डाल देते हैं, लाइम स्टोन डाल देते हैं। तो ये जब रिएक्ट करता है, ठीक है, इम्प्योरिटी के साथ, तो इम्प्योरिटी के साथ रिएक्ट करता है तो वो क्या बना देता है, ये स्लैग बना देता है, स्लैग बना देता है। तो ये जो स्लैग है ये यहां से बाहर आ जाएगी, ठीक है, यहां से बाहर आ जाएगी। प्लस ये जो है यहां पे देखिए ये सैंड होता है, ये क्या होता है, सैंड। ताकि देखिए हमने हीट जलानी होता है जहां भी आप चाहे आ, कहीं पे आपने आग जलानी है ना, तो पहले नीचे सैंड रख लें, तो उसके ऊपर आग जलाते हैं तो नीचे वाला एरिया जो उसके साथ इफेक्ट नहीं होता, ठीक है। ये चीज़ आप हमेशा नोट करना। और इसके नीचे ये जो है वो इसकी लेग्स है, पूरा स्ट्रक्चर जो इसकी लेग्स के ऊपर खड़ा है।
ठीक है, ये पूरा स्ट्रक्चर। और मोस्टली ये एग्जैक्टली, अ, इस तरह से नहीं होगा, वो हमारे पास सेम शेप का नीचे से थोड़ा वाइडर रखते हैं ताकि पूरा वेट जो है वो नीचे से सहन कर सके। और ये जो है हमारे पास यहाँ से होल रखा है कि मेल्ट होगा जब, ठीक है, आयरन मेल्ट होगा तो यहाँ से बाहर निकाला जा सके। ठीक है, सिंपल सा है। और यहाँ पे सबसे ऊपर ये वाला, ये है स्पार्क अरेस्टर। स्पार्क अरेस्टर क्या है, ये एक टोपी की तरह ये बना हुआ है। तो एक्चुअली क्या है, ये जब यहाँ से हीट चलेगी, हीट चलेगी तो ये क्या करेगा, आपने देखा होगा तंदूर जब जलाते हैं ना, तंदूर जलाते हैं तो वहाँ से चिंगारियाँ निकलती हैं, आग निकलती है, तो थोड़ी थोड़ी आग ऊपर जा रही है, वो वेस्टेज में जा रही होती है। लेकिन ये सोचते हैं यार ये वेस्टेज बाहर क्यों जाने दें, हम क्यों जाने देंगे। तो ये क्या करेगा, स्पार्क अरेस्ट, स्पार्क को अरेस्ट कर लेगा, ठीक है, पकड़ लेगा। तो ये यहाँ से नहीं जाने देगा और इसको वापस भेज देगा। तो हम हीट को वेस्ट नहीं जाने दे रहे इसकी हेल्प से। और यहाँ से एयर के लिए जगह भी दे दी ताकि जो गैसेस वगैरह है वो भी निकल जाए और जो हमारे काम की चीज़ है वो ना निकले, ठीक है। और इसी शेप के कारण इसका नाम क्यूपोला पड़ा है। क्यूपोला एक्चुअली ना, जब आप देखना पुराने घरों में ऐसी शेप होती थी, ठीक है, यहाँ पे किचन के ऊपर एक पाइप जाती होती थी और ऊपर ये ऐसा लगा होता था, ठीक है, ताकि एयर बाहर इजीली जा सके। तो इस तरह की शेप का हम क्यूपोला बोलते हैं, वर्ड ही क्यूपोला है, इसलिए इसका नाम क्या बना हुआ है, Cupola Furnace बना हुआ है, ठीक है। तो इसमें कुछ, अ, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और इसकी, अ, जो वर्किंग है उसके बारे में समझ लें। तो यहाँ सबसे पहले क्या आ गया, सैंड। उसके बाद हम क्या डालते हैं, कोक। यहाँ पे हम कोक डाल देते हैं। तो ये कोक ने एक्चुअल में जलना है, जिसने हमें हीट प्रोवाइड करानी है, ओके। उसके बाद हम एक लेयर डाल देते हैं लाइम स्टोन की। क्या, लाइम स्टोन। तो ये जो लाइम स्टोन है मैंने अभी बताया आपको क्यों यूज करना है, स्लैग बनाने के लिए। उसके बाद हम क्या कर देते हैं, हम मेटल डालते हैं, पिग आयरन, पिग आयरन डाल देते हैं, ओके। तो पिग आयरन डाल देते हैं। इसी तरह की लेयर्स, इस तरह की लेयर्स, फिर कोक, फिर हमारे पास लाइमस्टोन, ठीक है, लाइमस्टोन, और फिर ये मेरे पास क्या आ गया, पिग आयरन, फिर कोक, फिर लाइमस्टोन, फिर हमारे पास आयरन। तो इस तरह से लेयर्स बनाते हैं। और ये डालते कहाँ से, ये वाला पॉइंट जो है ये चार्जिंग डोर है। चार्जिंग डोर काफी ऊपर है, ठीक है, काफी ऊपर है, तो इसके लिए लैडर बना देते हैं, लैडर बना देते हैं और ये यहाँ पे खड़े होने की जगह होगी, ठीक है। लेबर आएगा और यहाँ से फेंक देगा चीज़ों को, तो यहाँ से फेंकेगा और यहाँ से लेयर बनती जाएगी, लेयर बनती जाएगी। उसके बाद हम इसमें, अ, जो फायर लगाते हैं, आग लगाते हैं, और आग धीरे-धीरे सारा जो अपना काम है उसने कर देना है। तो वो क्या चीज़ है और ये जोन क्या चीज़ है, इसमें ना अलग-अलग जोन होते हैं। अ, जोन कौन कौन से, ये देखिए, ये वाला जोन जो है उसको हम कह देते हैं वेल, वेल क्या मतलब कुआं, आप हिंदी में बोले तो कुआं है ये। तो कुआं एक्चुअली क्या है, यहाँ ये जो है, यहाँ ये सारा कोक है, यहाँ पे कोक है। और इसके बाद हमारे पास आता है कंबस्चन जोन, जहाँ पे एक्चुअल में बहुत ज़्यादा हीट प्रोवाइड होगी। उसके बाद reducing zone, melting zone, pre heating zone और स्टैक। तो ये सारा कुछ हम समझेंगे, ठीक है। तो इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको नोट करवा रहा हूँ, आप साथ साथ नोटबुक पे नोट कर लेना। तो क्या है ये hollow vertical cylinder of mild steel. तो होलो है, वर्टिकल सिलेंडर है और ये माइल्ड स्टील का बना हुआ है, ठीक है। और ये इसकी जो हाइट है वो नॉर्मली जो 20 से लेके 35 फुट की होती है या 6 से 11 मीटर, कई बार आपको ऑब्जेक्टिव टाइम में पूछते हैं। और इसका जो हमारे पास डायमीटर है वो 1.5 मीटर फुट से 13 फुट तक होता है और 0.5 मीटर से 4 मीटर तक हो सकता है। ये अलग अलग है अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट। अगर आपकी रिक्वायरमेंट कम है तो आपने बड़ा क्यों लेना है, ठीक है। आप अभी सर्च करें ना कि कितने का है ये, तो ऑलमोस्ट ये जो टेम्परेचर एक्चुअली टेम्परेचर के अकॉर्डिंग होता है कि कितना टेम्परेचर तक आपने करना है, ठीक है, यूज़ करना है। तो हमारे पास नॉर्मली जो आता है 3 लाख रुपए का आ जाता है। आप सर्च करोगे ना तो 3 लाख रुपए एक पीस के इसके मिल जाएंगे आपको, 3 लाख रुपए मिल जाएगा, ठीक है। सस्ता बहुत है, हम देखें तो बहुत सस्ता मिल रहा है हमें। तो ये क्या है, इसका एडवांटेज है, बहुत सस्ता होने के कारण बहुत ज़्यादा इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। और ये 1720 में सबसे पहले बना था और पिग आयरन से कास्ट आयरन में बदलने के लिए। और इसकी टेम्परेचर रेंज जो है वो नोट कर लें, 1500 डिग्री से 1850 डिग्री तक इसका टेम्परेचर होता है। और स्क्रैप भी यूज़ कर सकते हो आप, कास्टिंग के रिजेक्शन, जो कास्टिंग करने के बाद रिजेक्शन आती है, कास्टिंग आप कोई कास्ट करते हो ना तो हमारे पास कास्टिंग के बाद रिजेक्शन आती है, वो वाली रिजेक्शन हम इसमें यूज़ कर सकते हैं दोबारा उसको रीयूज़ करने के लिए। अब आते हैं यहाँ पे, देखिए वेल, तो ये मैंने किया वेल, तो इसमें क्या है, मेल्टेड आयरन कलेक्टेड हेयर। तो यहाँ पे ये सारा जब अब देखिए हीट जो है जाएगी और यहाँ पे जो पिग आयरन है वो क्या करेगा, पिघलेगा, पिघलने के कारण नीचे आएगा और यहाँ पे इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। देखिए दो चीजें हैं हमारे पास, एक स्लैग इधर होना है, मोल्टन मेटल इधर होना है। तो हमारे पास जो स्लैग है वो हल्का होता है, विस्कोसिटी उस, उसकी कम होती है इसके कम कारण ये इसके ऊपर रहता है और ऊपर रहने के कारण ये यहाँ से स्लैग्स पहले अलग से इकट्ठा हो सकता है और मोल्टन मेटल अलग से इकट्ठा हो सकता है, ठीक है, समझते हैं इस चीज को। तो हमारे पास ये यहाँ पे इकट्ठा हो गया कंबस्चन जोन, या इसको हम ऑक्सीडाइजिंग जोन भी बोलते हैं। तो ये क्या होता है, देखिए from the top of the tuyerer, तो इसके ट्यूरर ये है, इससे पॉइंट से शुरू होता है यहाँ तक होता है, और ये जोन जो है 15 सेंटीमीटर से 30 सेंटीमीटर तक का हो सकता है। और इसमें जो टेम्परेचर है वो 1540 से 1850 तक हो सकता है। और इसमें होता क्या है, इसमें एक्चुअली जो कोक है वो ऑक्सीजन के टच में, ऑक्सीजन यहाँ से कोक यहाँ से मिक्सअप होगा, जलेगा तो हीट प्रोवाइड होंगी, तो हीट के साथ हमें कार्बन डाइऑक्साइड भी मिलेगी। तो कार्बन प्लस ऑक्सीजन हम जब मिलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड और हीट हमें मिलती है। और इसी तरह इसके अंदर सिलिकॉन है, मैग्नीज है, वो भी, अ, हमारे पास ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, तो इसीलिए ऑक्सीडाइजिंग जोन भी बोल देते हैं इसे। अगला है रिड्यूसिंग जोन। इसमें क्या होता है, जो हमारे पास यहाँ से, यहाँ से अब यहाँ से हीट, अ, मिली है ना, और हमें क्या मिला है, हमें कार्बन डाइऑक्साइड मिली, वो आगे जाके कार्बन के साथ अटैच होती है, तो हमें क्या मिलता है, कार्बन मोनोऑक्साइड मिलता है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड होने के कारण उसका क्या वर्ड, उसका मतलब बन जाता है रिड्यूसिंग जोन, और हम हीट उसे देनी पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पे हीट देनी पड़ती है, एंडोथर्मिक रिएक्शन बन जाता है हमारे पास। और ये मेल्टिंग जोन, देखिए यहाँ पे एक्चुअली, यहाँ पे मेल्टिंग जोन ये वाला है, यहाँ पे एक्चुअली मेल्टिंग होनी शुरू होती है आयरन की, तो ये मेल्टिंग जोन है जहाँ पे मेल्ट होना शुरू होगा। और देखिए प्री हीटिंग जोन, तो ये यहाँ पे देखिए प्री हीट होना शुरू होता है, हल्का हल्का, देखिए हीट जैसे ऊपर जाएगी तो यहाँ पे ही हल्का हल्का प्री हीट होगा, ऊपर वाला प्री हीट होगा, नीचे धीरे धीरे ज़्यादा ही टेम्परेचर बढ़ेगा तब जाके मेल्ट होना शुरू होगा। ये मेल्ट यहाँ पे आ जाएगा, मेल्ट, मेल्ट होने के बाद, और ये आयरन नीचे हो जाएगा, तो ये मेल्टिंग जोन यहीं आ जाएगा फिर से, ठीक है। यहाँ प्री हीट, ये सारा प्री हीट, और ये नीचे आ जाएगा। और स्टैक क्या है, स्टैक खाली जगह है जो हमारे पास हमें गैसेस के लिए चाहिए, बंद नहीं कर सकते ना, गैसेस को बंद करेंगे तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं। तो ये हमारे पास है, ठीक है। और ये ना सच में बहुत ही ब-, अच्छी एडवांटेज यही है कि बहुत चीप पड़ता है, इससे काम करना बड़ा इजी है, आपको ये स्पेशल स्किल्ड लेबर नहीं चाहिए इसके लिए, ठीक है। आपने देखा होगा तो, अ, कहीं कंपनी में देखोगे तो छोटी से छोटी कंपनी में भी आपको Cupola Furnace मिल जाएगी। तो हमें कास्टिंग, जब भी हमें देखिए कास्टिंग प्रोसेस करनी होती है तो हमें क्या चाहिए, मोल्टन मेटल, तो उसके लिए Cupola Furnace ज़रूरी हो जाती है। तो Cupola Furnace लो, उसमें से गर्म करो, मेल्ट करो, ये यूज़ करो उसको, मेल्टन, अ, हमारे पास मोल्टन मेटल जो है वो कास्टिंग प्रोसेस के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये था Cupola Furnace के बारे में। I hope कि आपको समझ आया होगा। अगर समझ आया तो लाइक का बटन जरूर दबा दें और कमेंट में बताएं कि आपको समझ आया या नहीं आया। के लिए एक क्वेश्चन है, आपने ये बताना है कि क्यूपोला और ब्लास्ट फर्नेस में क्या डिफरेंस है। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को पता है इसके बारे में, ब्लास्ट फर्नेस और क्यूपोला में डिफरेंस क्या है। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Thank you, thank you so much.